नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज का वीडियो बनाने की जो प्रेरणा मिली वो इसलिए मिली क्योंकि इत्तेफाक से आज सुबह मैं बहुत दिनों बाद YouTube में जाके कुछ वीडियोस देख रहा था और उसमें बहुत से लोगों के जो कमेंट्स थे UCC को लेके, Uniform Civil Code को लेके, उसमें बड़े एग्रेसिव कमेंट्स थे। बंगाल का जो वीडियो मैंने दिया था जून के महीने में, तब मैंने कहा था कि भारत में सिविल वॉर वाली स्थिति बन रही है और उस स्थिति को जब मैंने बंगाल से और आसपास में देखा तो मैंने देखा कि नॉर्थ ईस्ट की तरफ से ये शुरू हो रहा है और बंगाल और बंगाल से फिर बिहार, ऐसे ये फैलेगा। मैं अपने सभी फॉलोअर्स और अपने सभी भाई बहनों और देश में रहने वाला हर आदमी एक दूसरे का भाई बहन है। हम लोगों ने एक सनातन परंपरा में सीखा है कि सनातन से जुड़ के हम सब एक हो जाते हैं और सनातन एक वे ऑफ लाइफ होती है। तो मुझे लगा कि अब पार्लियामेंट सेशन शुरू होने वाला है, तो क्या पार्लियामेंट में UCC बिल आएगा? आपको ध्यान होगा कि जब मोदी जी दूसरी बार प्रधानमंत्री बने थे तो उनके शपथ ग्रहण को लेके मैंने एक वीडियो दिया था और उस वीडियो में मैंने बताया था कि क्या-क्या काम होंगे और आप देखिए बिल्कुल वैसे ही होते गए। बीच में कोविड आया और कोविड में जाके स्थितियां खराब हुई और फिर नोटबंदी हुई और बहुत सी घटनाएं ऐसी हुई जो अप्रत्याशित थी। अब जबकि चुनाव 2024 सामने खड़ा हुआ है, ग्रहों की स्थिति बदल चुकी है। UCC मोदी जी का आखिरी हथियार, क्योंकि बाकी काम तो वो कर गए और ये काम करने में अमित शाह जी ने उनको काफ़ी हेल्प किया। UCC क्योंकि छः महीने बाद चुनाव की घंटियां बजना शुरू हो जाएंगी। ग्रहों की अपनी चाल बीत चुकी है और कर्नाटक का रिजल्ट आ चुका है और मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है कि अब लोकसभा चुनाव के पहले जो चार राज्यों के चुनाव होंगे वो, वो उसके समीकरण बन चुके हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं कि ग्रह जो होते हैं वो अपनी बिसात जब बिछा देते हैं तो आप कितनी भी कैलकुलेशन लगा लीजिए कुछ नहीं होगा, कितनी भी उठापटक करिए कुछ नहीं होगा, क्योंकि हर आदमी के अपने सितारे होते हैं। और आप ये देखिए कि मनमोहन सिंह को 10 साल प्रधानमंत्री के बाद जाना था और मोदी जी को आना था, तो मोदी जी रहे 10 साल प्रधानमंत्री। यदि उनके भाग्य में तीसरा टर्म भी होगा तो कौन रोक पाएगा उनको? कोई नहीं रोक पाएगा। लेकिन ग्रह क्या बोल रहे हैं वो एक ज्योतिषी होने के नाते फर्ज होता है कि उसको चर्चा में लाएं। मैंने बोला था कि सिविल वॉर की स्थिति बनेगी, नॉर्थ ईस्ट से शुरू हुई कलकत्ता, और धीरे धीरे ये वो हो रहा है। और इन बिटवीन UCC मुझे ऐसा लग रहा है कि पार्लियामेंट में आएगा। और ख़ासतौर से कुछ लोगों की स्पीचेस सुनने के बाद मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं देश के अंदर कुछ गड़बड़ी होगी या होने जा रही है। जाहिर है रूलिंग पार्टी बीजेपी है, तो बीजेपी की कुंडली देखते हैं। तो बीजेपी का जो जन्म हुआ वो 6 अप्रैल 1980 का है और वर्तमान समय में चंद्रमा की महादशा चल रही है और चंद्रमा की महादशा में ही चुनाव हो जाएंगे। चंद्रमा द्वितीय घर की महादशा है, तो दशा मैं उतनी खराब नहीं मानता, अच्छी दशा है। चंद्रमा की महादशा में शनि का अंतर है। शनि मिथुन लगने के लिए भाग्येश होता है और वक्री हो गया। वक्री होने के कारण इसमें जो इन्फ्लुएंस आ रहा है वो आ रहा है वीनस का, और शुक्र जो है इस कुंडली में उसमें राहु का इन्फ्लुएंस आ रहा है। और मैंने अक्सर बोला है कि मंडेन astrology में राहु को हम कुछ कम्युनिटी से कनेक्ट करके देखते हैं। चंद्रमा की महादशा में शनि का अंतर और चंद्रमा का प्रत्यंतर जून 2023 से अगस्त 2023, जुलाई से पार्लियामेंट का शुरू सेशन शुरू होगा। मून में शनि रहेगा फरवरी 2024 तक। ये पीरियड जो होगा, ये पीरियड जो होगा एक विवादों का पीरियड होगा। और ये विवादों का पीरियड जो होगा, मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं देश में माहौल खराब करेगा चुनाव से पहले। तो ये बीजेपी की कुंडली में, और बीजेपी की कुंडली में शनि का गोचर जो है वो चंद्रमा से चौथे हैं। जब भी चंद्रमा से चौथे शनि जाता है तो आप ये मान के चलिए परिवर्तन की तरफ कुंडली जाती है। याद रखिएगा इस चीज़ को। कर्नाटक इसका एक एग्जाम्पल है और कर्नाटक के बाद अभी चार राज्य की जो कुंडलियाँ आएंगी, चार राज्यों के जो चुनाव आएंगे, वो एक एग्जाम्पल बनेंगे। और ये शनि जो है ये 24 में भी रहेगा लोकसभा चुनाव में। तो अब देखना ये है कि मोदी जी कितना इसको संभाल पाएंगे, क्या ग्रहों को पलट सकते हैं, ये देखना पड़ेगा। भारत की कुंडली देखते हैं। भारत की कुंडली में इस समय चंद्रमा की महादशा में शुक्र का अंतर, और ये रहेगा 2025 तक, मतलब चुनाव पूरे हो जाएंगे। मोदी जी की कुंडली हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं। अभी मैं गुजरात में था तो मुझे बहुत सी और भी जानकारी मिली और मैंने उन जानकारियों को उस कुंडली में और लगाया। तो उसको लगाने के बाद मैं ये बताना चाहूँगा कि 2024 के चुनाव तो रोचक तो होंगे ही, लेकिन देश में माहौल खराब करने की कोशिश की जाएगी। और UCC देखा जाए तो ज़रूरी है, कोई बुराई नहीं है, लेकिन यहाँ पे भी मैं कहूँगा कि जब समानता का आप अधिकार लाओगे तो मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा ख़ासतौर से भारत की कुंडली को देखते हुए हमारे जो आदिवासी हैं उनका विशेष ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि जब आप सबको बराबर पे ले आओगे तो जो एक लड़ाई चल रही है जंगलों की, वो लड़ाई जो होगी एक विवाद में आ जाएगी, क्योंकि आदिवासियों की जो स्थिति है वो बहुत ख़राब है। और यही चीज़ें यदि आप और जगह जाओगे तो प्रॉब्लम आएगी। तो इन सब चीज़ों को लेके मैं समझता हूँ कि हमारे नेतागण डिबेट करेंगे, कहीं ना कहीं एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाएंगे। बीजेपी की कुंडली और भारत की कुंडली में एक विवाद दिख रहा है और मोदी की कुंडली में सिक्स्थ हाउस एक्टिव है। ये मुझे एक भयानक स्थिति की तरफ ले जा रहा है। और यदि मैं यहाँ पे थोड़ा सा भविष्य मालिका को लगाऊं तो भविष्य मालिका से मुझे सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन निकलती है, और वो ये निकलती है कि 2023, 24, 25 ये ख़राब साल होंगे। और मैं भविष्य मालिका पे बहुत ज़्यादा नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं astrology के हिसाब से देखूं तो समय अच्छा नहीं होगा और बहुत ही रिसेशन का टाइम है, लोगों के पास नौकरियां नहीं होंगी, महंगाई नहीं होगी, और इस सब के ऊपर बहुत सारे आरोप प्रत्यारोप लगेंगे। मैं समझता हूं कि कुंडली एक रास्ता दिखा रही है और इस बवंडर के रास्ते में, इस विनाश के रास्ते में जाने से हमको बचना चाहिए। और ये काम जो है देखा जाए तो ये प्रधानमंत्री का काम है कि वो कैसे इस देश में एक समानता ला सकते हैं बिना किसी खून खराबे के, बिना किसी विवाद के। मेरा ये वीडियो कुछ नेताओं के शब्दों के चयन को लेके हुआ कि मुझे ये अपने फॉलोअर्स के बीच में लाना चाहिए। और मैं एक मैसेज भी देना चाहता हूँ कि दंगे फसाद में कुछ नहीं लड़का, लड़ाई झगड़े में कुछ नहीं रखा, एक समानता होनी चाहिए। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इस देश में गरीब गरीब होता गया है और अमीर अमीर होता गया है। तो क्या ये आगे चल के UCC में ये भी आएगा कि समानता जब आएगी तो सब प्रकार की समानता आएगी, और यदि ये सब प्रकार की समानता आएगी तब तो मैं इसको कहूँगा कि वाह, बल्ले बल्ले। और यदि ये समानता नहीं आई तो मैं समझता हूँ कि UCC भी जो है एक प्रकार का एक ऐसा हथियार होगा जिसमें गरीब पिसेगा, आदिवासी जिसमें मरेगा। ये सोचने का विषय है। कुंडली का विश्लेषण मैंने इसमें किया, इसको समाहित किया जो इसमें दिख रहा है। बाकी मैं सभी लोगों से प्रार्थना करूंगा, निवेदन करूंगा कि वो देश में एक माहौल अच्छा रखें, क्योंकि जिस ढंग की स्थितियां हैं उसमें कौन कहाँ पे निपट जाए, क्योंकि बच्चे स्कूल जाते हैं, बच्चे कॉलेज जाते हैं, नौकरी करने जाते हैं, और जब वो घर नहीं आए, रास्ते में कुछ हादसा हो जाए तो स्थिति बहुत ख़राब होती है। और मैंने बहुत से दौर देखे हैं कि इस प्रकार की घटनाएं पहले भी होती थी, करवाई जाती थी, लेकिन अब जबकि एक हम कहते हैं कि मोदी जी के बारे में कहा जाता है कि वो एक सनातनी प्रधानमंत्री हैं, और एक चीज़ को मैं मानूंगा कि गल्फ़ कंट्रीज़ में सनातन धर्म का झंडा आपने यदि लगा दिया है तो मैं समझूंगा कि यहाँ पे उस सनातन का परंपरा का पालन हो। और मैं समझता हूँ कि एक प्रकार से देखा जाए तो एक बराबर का अधिकार होना चाहिए और गरीबों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, जो कि मैं देख पा रहा हूँ कि कोविड के बाद काफ़ी स्थिति बहुत ख़राब है। मैं महंगाई की चर्चा नहीं करूँगा, मैं बेरोज़गारी की चर्चा नहीं करूँगा, मैं कोई चर्चा नहीं करूँगा, लेकिन मैं ये कहूँगा कि जनहानि नहीं होना चाहिए। ये मेरी एक निवेदन है। नमस्कार।